हेलो गाईस कैसे हो? I hope आप आप लोग अच्छे होगे तो कैईस आज कि इस वीडियो में मैं आप लोगो को बताऊ होगा कि आप Realme Narjo 50i में किस तरीके से फिंगर प्रेंट लॉक लगा सकते हो तो guys आग की इस वीडियो में मैं आप लोगों को fingerprint lock दिखाऊँगा, life proof दिखाऊँगा तो guys वीडियो काफी interesting and knowledgeable होने वाली है तो guys वीडियो को बिना skip किये वीडियो को पूरा देखें अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो के एक like कर देगा चैनल पर नहीं हो तो चैनल सब्सक्राइब कर पेल आइकन प्रेस कर ले क्योंकि आपको इस चैनल पर आगे भी जित रहेंगे कि knowledgeable वीडियो मिलती रहेंगी और friends अगर आपका कोई question है तो आप हमें Instagram पर पूछ सकते हो मेरी Instagram की लिंक आपको नीचे description box में मिल जाएगी चलिए guys आज की वीडियो को रहेंते start so guys fingerprint lock लगाने के लिए आपको के करना होगा आपके छोटा सा application download करना होगा काफी अच्छा application है काफी छोटा application है और guys उस application से आपका जो fingerprint है वो 100% लग जाएगा तो guys उस application को किस तरीके से download करना है और कहां से download करना है वो मैं वीडियो के end में बताऊंगा पहले आप उस application की सारी setting को बिलकुल ध्यान से समझ लो इस setting को आपको बिलकुल ध्यान से समझना है तब ही आप fingerprint lock लगा पाऊगे तो guys यह वो application है इससे हम fingerprint lock लगाएंगे तो guys चलिए इस application को करते हम open तो guys जब आप इस application को फुट बार open करोगे तो guys आपके सामने कुछ इस तरह का interface आएगा तो guys आपको यहापे दो option मिलेंगे एक बिलेगा create a pen एक बिलेगा create a pattern तो guys आपको यहापे create a pattern पे click करना और guys यहा तो guys आप पहुंजाओगे अपनी होड़ी settings में तो guys आपको क्या करना है यहापे आपको simply इस वाली setting को यहापे on कर तो guys जैसे ही आप setting को on करोगे तो guys आपके सामने कुछ इस तरह का interface open हो जाएगा अब guys आपको यहापे क्या करना है आपको जिस application में fingerprint lock लगाना है आपको simply उस उस application को इस तरीके से green green कर देना जैसे कि आप यहापे देख सकते हो जिस application को आपको fingerprint लगाना इस तरीके से कर देना मुझे सारे application में लगानी है तो guys मैं सारे application पे इस तरीके से green green कर देता हूँ तो guys आपको मैं दिखाने के लिए आपे कर रहा हूँ आप बाद में कर सकत तो guys आपके सामने कुछ इस तरह एका interface open हो जाएगा आप guys आपको यहाँ पे seek adoption देख रहा हुआ fingerprint unlock आपको simple इस वाले setting को enable कर देना है इस तरीके साब कहाँ आपके दो तीन वार करना है और guys जैसे आप click करोगे तो guys आपके सामने कुछ इस तरह एका interface open हो जाएगा तो guys अब आप यहाँ पे देख सकते हो try it yourself tap two once and hold fingerprint और आप यहाँ पे देख सकते हो तो guys आप जिस finger को यहाँ पे लगाना चाहते हो यहाँ पे select कर लेना है इस तरीके साब को यहाँ पे दबाख रखेना है इस finger को आपको यहांपर select करना है इस तरीके से अगर मैं पूरा यहांपर process समझाऊंगो तो guys वीडियो का ती बढ़ी हो जाएगी तो guys आप मैं यहाँ पर आपको थोड़ा यहाँ पर प्रैक्टिकल के दिखा दे रहा हूँ आपको समझाने के लिए तो guys आपको इस तरीके दबा के रखना है और तो आपके फॉर्ण में फिंगर्पेंट लग जाएगा और guys आपको इहांपर search बाले option पर click करना है और guys आपक इहांपर सर्च कर देना है fingerprint lock तो guys अभी मेरा यहाँ पर net up है तो मैं पहले यहाँ पर on करना हूँ इस तरीके से आप कुछ देख सकते हूँ अंगर्पेंट इस तरीके से आप कहां पर सर्च करना है और गाइस आप कहां पर थोड़ा सा स्क्रॉल डान कोलते हो लीचे की और चले जाना है इस तरीके से जैसा कि आप या पर देख सकते हो तो गाइस आप